hardik pandya उन्हें मिल रहे HATE एंड Difficult Time के बारे में बात की है। जी हाँ गाइस, आप लोगों को याद होगा hardik pandya जब से ट्रांसफर किए गए थे मुंबई इंडियंस में एंड उन्हें कैप्टन बनाया गया था मुंबई इंडियंस का, तब से उन्हें बहुत HATE मिला था। वो एक्सट्रीम लेवल का क्रिटिसिज्म भी झेले, बट वो पब्लिकली एक वर्ड नहीं बोलते थे। एंड कल के मैच में भी वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किए। वो कल तीन विकेट्स लिए एंड मैच का फाइनल ओवर भी उन्हीं के हाथ में था, जिसमें इंडिया को सिक्सटीन रन डिफेंड करने थे। एंड hardik pandya ने इसको डिफेंड तो कराया ही, साथ ही में उसी ओवर में डेविड मिलर का और रबाडा का विकेट भी लिए। सो मैच के बाद जब उनसे उनके Difficult Time के बारे में पूछा गया तो वो काफी इमोशनल हो गए थे एंड वो रोते रोते बोल रहे थे, जब अभी लोग मेरे लिए चेयर कर रहे थे तो मैं सब भूल गया कि पिछले छह महीने में मेरे साथ क्या हुआ। उस मोमेंट पे मुझे लगा कि मेरे छह महीने जो गए वो मेरे पास वापस आए। उधर क्या हुआ, कैसे हुआ, मैंने खुद को बहुत कंट्रोल किया। जब मुझे रोना भी था तब मैं नहीं रोया। जितने लोग खुश हो रहे थे मेरे Difficult Time से, मुझे उनको और खुशियां नहीं देनी थी और मैं आगे भी कभी नहीं दूंगा। लेकिन मेरे जो पिछले छह महीने गुजरे हैं पूरे तरीके से चालू हुआ और देखिए ऊपर वाले की कृपा, मुझे मौका भी कैसा मिला। आखिरी ओवर में मुझे डिफेंड करना था, इतना टफ सिचुएशन, और क्या बोलूं, I am speechless.